अगला सवाल रावत जी आपसे चारधाम यात्रा को लेकर के है। चारधाम यात्रा के लिए देश भर से लोग पहुंचते हैं, लेकिन वहां पर स्वास्थ्य सेवाएं बहुत ज्यादा अनुकूल नहीं है, जाहिर तौर पर परिस्थिति तो नहीं है। ऐसे में वहां पे स्वास्थ्य सेवाएं कैसे बहाल हो, उसको लेकर के सरकार क्या कर रही है?
देखिए, हमारे राज्य में लगभग 50 से 55 लाख जो है हर साल चार धाम यात्रा में आते हैं। और अभी तक क्या था कि चाहे हमारा रुद्रप्रयाग जिला हो, चाहे उत्तरकाशी जिला हो, चाहे अल्मोड़ा जिला हो, चाहे पिथौरागढ़ जिला हो, चाहे चमोली जिला हो, अभी तक वहां की आबादी के हिसाब से हम डॉक्टरों की नियुक्तियां करते हैं।
जी।
लेकिन ये जो 50 लाख लोग हमारे यहाँ यात्रा में आते हैं, पहली बार हमने इनको भी गिना कि भाई ये भी हमारे नागरिक हैं और अगर कोई बीमार हो गया तो इनको जो है स्वास्थ्य सेवाएं देना हमारा काम है।
हम्म, बिल्कुल।
तो हम 50 बेड का हॉस्पिटल बद्रीनाथ में बना रहे हैं, 50 बेड का केदारनाथ में बना रहे हैं, 50 बेड का हम गंगोत्री में बना रहे हैं, मेडिकल कॉलेज हम पिथौरागढ़ में बना रहे हैं। और इतना ही नहीं कर रहे, मैं आपके मन से भी कहना चाहता हूं कि ये भी देश का पहला राज्य Uttarakhand है जहां की हम अपनी फैकल्टी को, यहाँ पे अमृता के हमारे प्रोफेसर साहब भी बैठे हैं, देश का पहला राज्य है डॉक्टर साहब हमारा जहां हम अपनी फैकल्टी को डेढ़ गुना तनख्वाह ज्यादा देते हैं।
जी।
चीफ सेक्रेटरी से भी ज्यादा तनख्वाह हम अपने आप राज्य में डॉक्टर को देते हैं। और वो इसलिए देते हैं कि उसको पिथौरागढ़ में भी सेवाएं देनी है, उसको अल्मोड़ा में भी सेवाएं देनी है, उसको बद्रीनाथ में भी सेवा देनी है और उसको केदारनाथ में भी सेवाएं देनी है। और इतना ही नहीं कर रहे हम, जो व्यक्ति या डॉक्टर या पैरामेडिकल स्टाफ अगर केदारनाथ में रहेगा एक महीने तो उसको रहना और खाना फ्री है, उसको टीए डीए भी फ्री है, उसको जो है पंद्रह पंद्रह दिन हम रोटेशन कराते हैं कि पंद्रह दिन केदारनाथ में रहना भी एक बड़ा काम है, बहुत बड़ा चैलेंज है वहां।
जी। बिल्कुल, बहुत बड़ा चैलेंज।
तो हम अब हर डॉक्टर ये चाहता है कि मैं पंद्रह दिन केदारनाथ यात्रा पे जरूर मैं ड्यूटी करूं, ये हमने कर दिया है।
जी।
और इतना ही नहीं किया है, जैसे हमारे अमृता के डॉक्टर साहब हैं, वहां पे कार्डियो वाले हैं, न्यूरो वाले हैं, हम हम छह लाख रुपए भी अपने प्रदेश में तनख्वाह दे रहे हैं कि अगर कोई कार्डियो का डॉक्टर हमारे यहाँ आता है, कोई न्यूरो का आता है, तो छह लाख रुपए तक तनख्वाह हम दे रहे हैं।
जी।
तो मुझे नहीं लगता है कि देश में कहीं इतनी तनख्वाह होगी। अगर आप में से भी कोई डॉक्टर Uttarakhand में सर्विस करना चाहे तो, तो हमारे दरवाजे खुले हैं।
जी।